हेलो फेमली आपका हमारी यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है अगर आपकी डिलिवरी सर्दियों में हुई है या फिर होने वाली है तो आपको कुछ बातों का ख्याल रखना काफी जरूरी है क्योंकि सर्दियों में काफी महिलाओं को समस्या होने लगते हैं आपको कुछ बातों को ख्याल करना है कौन कौन से बातों का ख्याल करना है चलिए वीडियो में जानते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो एक कमेंट और टाके जो होते हैं और मेरे हम लोगों के दबे रहते हैं तो उसमें अगर हलकी सी पानी भी होती है आती है रिसाव भी आते हैं तो उस पे महिलाएं काफी ज़्यादा क्याल केर नहीं कर पाती है यह बिल्कुल गलत है सर्दियों में थोड़ा सा आलस भी आने लगता है तो मै नहीं करना है, जितनी बार आपको डॉक्टर ने बोला है, उतनी बार आपको टाके को क्लीन करना है, टाके पे दवाई लगानी है, और आपको ठंडे पानी से नहीं, गुंगुने पानी से हलके गुंगुने पानी लेके, और जो भी दवा वगर दिया रहता है, डिटोल वगर डिया रहता है उससे आपको क्लीन करने ही करने है थोड़ा सा भी इसमें आपको आलस नहीं करने हैं क्योंकि इसमें आपको टाके अगर टाके तो इस समय पकते नहीं हैं बट अगर कोई समस्या आ गई तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं तो आपको थोड़ा भी आलस नह सब्सक्राइबर उनका मैसेच आया था कि मैं मेरा हैर यह नहां कि यह होता है सर्दियों की वजह से होता है तो old को विक्नेस होती है और थोड़ा सा भी लपर्वाही आप करेंगी तो आपका सर पकड़ लेगा और विक्निस तो आपको है ही आपको इस समय आपका आपकी बोड़ी पूरी खुली रहती है इस समय जब आपकी delivery हुई रहती है तो आपको extra care करने की ज़रूरत है इस बात को आपको ख्याल करना है अपने सर को अपने पैरो को अपनी बोड़ी को पूरा ढख के तो सर्दी है तो सर्दयों में तो आपको ढखके रखना ही रखना है इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बतादो कि अपने सर पे मस्टोर टील हो गया या फिर ठंडे टेल का नहीं मतलब जो ठंडा तेल लाता उसको नहीं आपको इस्तमाल करना है, मस्टर डॉयल आप अपने सर पे तेल वगएरा रखते रहें क्योंकि इस समय थोड़ा आखे भी कमजोर हो जाती हैं और सर भी कमजोर हो जाते हैं और जो पैर में विकनेस आ रही है यानि कि जब पैर खड़ा होके आप चल रही है, कि फुलकी मालिस करवाएंगी तो इससे आपके जॉइंट्स में जो पैन हो रहे हैं उसमें भी आपको काफी रिलीफ मिलेंगे इसके अलबा मैं बता हूं कि आपको जो है अजवाइन वाला पानी ही पीना है अजवाइन के पानी अगर पीएंगी तो इससे आपके सिसु को बिरंगी सब्सब्सब्स आ रहे हैं तो आप हर तरह की रंग भी रंगी सब्सब्सब्स करिए और नहीं हों गया आपको तक्रणभना के दाल हो गए इन सारे लों को आप इस्तेमाल करिए आपका दूरम मिल्क भी अच्छे से बने का इगा उनमें अगर डॉक्टर ने बोला कि हलका फुल का घी वगएरा खाने को आप खा सकते हो बट नहीं खाया जाता है सी सेक्शन में लेकिन आप थोड़ा बहुत दिन भर में आधी चमच तो खाई सकते हो आधी चमच इसकी अलावा फ्रेंड्स अजकल पिनिया वगएरा बहुत बनाए जाते हैं तो आप घी में न यूज करना है आपको जितना गर्म तासिर की चीजे हैं उसको आपको अपने डाइट में सामिल करने हैं ताकि आपको रिकवरी करने में काफी आपको असान हो इसके अलावा फ्रेंड्स आपको अपने पैरों को भी ढखके रखना है नंगे पैर आपको बिलकुल नहीं चलन हो तो उसमें आप हलका फुलका हींग और अजवाइन का तड़का जरूर मरवाईए और हलका तेल वगएरा भी थोड़ा कम खाईए इस समय गैस कॉंश्टिपेशन की समस्या होती है और पानी पीने में लपरवाही आपको नहीं करनी है अगर आप पानी पीने में लपरवाही अगर आपको पानी कम से कम चार से पानी तो जाट थंड के मौसम है तो क्या हुआ लेकिन आपको पीते रहना चाहिए ताकि आपको कोई भी समस्या ना हो इसके अलावा फ्रेंड्स आप अपने बेवी को भी ब्रेश्ट फिट अच्छे से कराईए और यह पीने पानी पानी जब बेवी को ब्रेश्ट फिट करा रही है तो डाइरेक्ट गोद मेना लेकर एक पीलो रख लिजिए उसके उपर अप्रेश्ट ने बेवी को लिए और प्रापर अपने टाकों की और अपने केयर करते रहें और कम से कम 45 दिन तक तीन महीने तक आपको अराम करने हैं इसके अलावा ऐसा काम आप बिल्कुल नहीं करिएगा कि दिन भर कंबल में गुसे रहेगा ठंड के मोसम है तो थोड़ा बहुत बाहर टहल वहल भी लीजिएगा कि ताकि जो भी खा पी रही है उपचे आसानी से फ्रेंड्स आई होब कि ये वीडियो में आपको मैंने सारी इंफ कर दे दो इा नहीं कर दोड़ा बीजिए nam आपको माड़ बाहर जा सुटए नहीं कर दो ओंवार दो ग्ली खामको कर दोन्कुल आप कर दो भी लीजिएगा कि जो बाहर आपसा